हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे channel Career Point Education में। पिछली क्लास में हमने देखा था कि मध्य प्रदेश की कौन कौन सी जनजातियां हैं, किस क्षेत्र में पाई जाती हैं, यानी कि Tribes of Madhya Pradesh, उनके एरिया देखे थे, कहाँ पे निवास करती हैं, उनके निवास स्थान को क्या बोलते हैं, ठीक। उससे जो रिलेटेड उनके जो फैक्ट्स थे, जैसे कि उनके नृत्य, उनके त्यौहार और उनके जो कुल देवता है, इनके बारे में सब कुछ जाना था। आज की क्लास में हम देखेंगे कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि हमारी परीक्षा में आ चुके हैं Tribes of Madhya Pradesh से लेके, ठीक। उसके अलावा जो और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उसको हम आज यहाँ पर कवर करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके पहले अगर आप पहले चैनल पर न्यू यूज़र हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, bell icon प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। ओके, तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, बैगा नामक पुस्तक किसने लिखी थी? बैगा नामक पुस्तक किसने लिखा है? ऑप्शन दे रखा है S C Roy, D N Majumdar, Verrier Elwin और एच रिजले। तो जैसा कि मैंने बताया था पिछली क्लास में कि बैगा नामक पुस्तक जो है वह बैगा जनजाति के ऊपर ही लिखी गई है, बैगा जनजाति के आधार पर आधारित है। और उसके जो राइटर हैं वो कौन थे? उसके राइटर वेरियर एल्विन थे। तो सही ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन सी, वेरियर एल्विन। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सहरिया जनजाति के निवास स्थान को क्या कहते हैं? सहरिया जनजाति के, तो जैसा कि हमने बताया था कि जो सहरिया जनजाति है उसके निवास स्थान को क्या बोला जाता था? हमने बताया था सहराना। उसके निवास स्थान क्या बोलते हैं? सहराना बोलते हैं। सहराना का मतलब होता है पंक्तिबद्ध, यानी कि ये जो सहरिया जनजाति है उनके घर जो है एक लाइन में बने होते हैं, ठीक। इसलिए इनको क्या बोला जाता था? शहराना बोला जाता था। किसको? सहरिया जनजाति को। तो इनको ऑप्शन दे रखा था सहराना, मांड, झोपड़ी, क्रॉल। तो सही आंसर क्या होगा यहाँ पे? सहराना, ऑप्शन ए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पातालकोट में कौन सी जनजाति रहती है? पातालकोट कहाँ पर? छिंदवाड़ा जिले में है, ठीक। तो पातालकोट में कौन सी जनजाति पाई जाती है? तो ऑप्शन दे रखा था गोंड, भील, भारिया और सहरिया। पातालकोट में कौन सी जनजाति? हमने बताया था कि वहाँ पर भारिया जनजाति पाई जाती है। पातालकोट में कौन सी जनजाति पाई जाती थी? भारिया जनजाति पाई जाती थी, ठीक ना। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, भारिया जनजाति। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। घोटुल प्रथा किस जनजाति में पाई जाती है? कौन सी प्रथा? घोटुल प्रथा। घोटुल प्रथा किस जनजाति में पाई जाती है? ऑप्शन दे रखा है गोंड, भील, भारिया और शहरिया। तो जब हमने क्लास लिया था वहाँ पे ये चीज़ बताया था कि जो गोंड जनजाति है, कौन सी जनजाति? गोंड जनजाति। तो इसमें कुछ प्रथाएं प्रचलित हैं, उसमें से एक मुख्य प्रथा थी कौन सी? घोटुल प्रथा। क्लियर। घोटुल प्रथा जो है गोंड जनजाति की महत्वपूर्ण प्रथा है। इसके अलावा इस जनजाति में दूध लौटावा, कौन सी? दूध लौटावा, पठौनी, पठौनी और लमसेना, ये विवाह प्रथाएं उनकी प्रणय प्रथा है। ठीक, दूध लौटावा, पठौनी और लमसेना, तो ये किसमें जाति जनजाति में प्रथा प्रचलित प्रथा है? ये है गोंड जनजाति की। क्लियर, तो हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए गोंड जनजाति। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भगोरिया नृत्य किस जनजाति में प्रचलित है? भगोरिया नृत्य किस जनजाति में प्रचलित है? ऑप्शन दे रखा है गोंड, भील, भारिया और सहरिया। तो जो भगोरिया नृत्य है वह भीलों का, भील जनजाति का प्रमुख नृत्य है भगोरिया नृत्य। ये याद ध्यान रखिएगा इसको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कभी ना कभी आएगा जरूर। ठीक, या तो MPPSC में या एमपी पटवारी में, इसके अलावा भी आगे परीक्षा होने वाली है एमपी जेल प्रहरी की। तो इन सब परीक्षाओं के हिसाब दृष्टि से अगर हम देखें तो भगोरिया नृत्य बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आ भी चुका है ये पिछली परीक्षाओं में। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? भीड़, भील, ऑप्शन बी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भी गोल गधेड़ो विवाह प्रथा, गोल गधेड़ो विवाह प्रथा किस जनजाति में प्रचलित है? ऑप्शन दे रखा है गोंड, भील, भारिया और सहरिया। तो जो गोल गधेड़ो विवाह प्रथा है यह जो है किसमें प्रचलित प्रथा है? ये भीलों की प्रचलित प्रथा है। ठीक, तो पहला क्वेश्चन तो ये बनता है गोल गधेड़ो विवाह प्रथा किस जनजाति प्रचलित है? तो हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी भील। इसके अलावा एक इसे क्वेश्चन और भी बन सकता है कि गोल गधेड़ो क्या है? क्या गोल गधेड़ो क्या है? तो इसमें कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये क्या होगा। हो सकता है ये गधों का मेला हो, ठीक, ये नृत्य हो सकता है, हो सकता है ये उनका कोई विशेष पर्व हो, ठीक, या फिर उनका यह विवाह प्रथा हो भीलों का। तो गोल गधेड़ो क्या है, ध्यान रखिएगा हमेशा कि यह एक विवाह प्रथा है जो कि भील जनजाति में प्रचलित है। क्लियर, गोल गधेड़ो। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्न में से कौन सी जनजाति भील की उपजाति नहीं है? भील की उपजाति पूछ रखा है, ठीक ना। तो भील की उपजातियां कौन कौन सी हैं? तो हमने पिछली क्लास में बताया था पटलिया, भिलाला, बरेला, ये तीनों जनजातियां जो हैं वह क्या हैं? भील की उपजातियां हैं। लेकिन जो पंडो जनजाति है यह भील की उपजाति नहीं है। मतलब कि पटलिया, भिलाला और बरेला भील की उपजातियां हैं, जबकि पंडो उनकी उपजातियां नहीं हैं। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सॉरी ऑप्शन डी पंडो। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सरहुल नृत्य किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? सरहुल नृत्य, यह परीक्षा क्वेश्चन एमपी पटवारी परीक्षा में आया हुआ है। कौन सा नृत्य? सरहुल नृत्य। तो ध्यान रखिएगा, नृत्य, पर्व और उनके कुल देवता, इन तीन चीज़ों से परीक्षाओं में क्वेश्चन बनता ही है, तो उसमें आप लोग उसको ध्यान से पढ़िएगा। तो चलिए क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है? सरहुल नृत्य। तो सरहुल नृत्य किस जनजाति के द्वारा किया था? उरांव, भील, गोंड अथवा कोरकू। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? यह सरहुल नृत्य जो है वह उरांव जनजाति के द्वारा किया जाता है। किस जनजाति के द्वारा? उरांव जनजाति के द्वारा किया जाता है नृत्य, सरहुल नृत्य। ठीक, ऑप्शन ए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
निम्न में से कौन सी जनजाति मध्य प्रदेश में पाई जाती है? MPPSC 2014 का क्वेश्चन है। मध्य प्रदेश में कौन सी जनजाति पाई जाती है? तो ऑप्शन दे रखा संथाल, जाखा, हो अथवा भोरिया। तो ये जो ऊपर की तीन जनजातियां हैं, संथाल, जाखा, हो, ये मध्य प्रदेश में नहीं पाई जाती, जबकि जो भोरिया जनजाति है यह मध्य प्रदेश में पाई जाती है। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, भोरिया जनजाति। ध्यान रखिएगा, परीक्षा में क्वेश्चन आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाहर, कठमैना, बिझवार किस जनजाति की उपजातियां हैं? नाहर, कठमैना और बिझवार ये किस जनजाति की उपजातियां हैं? तो हमारा ऑप्शन दे रखा है बैगा, भील, गोंड और कोरकू। बैगा, भील, गोंड और कोरकू। तो ये जो नाहर, कठमैना और बिझवार जनजातियां, ध्यान रखिएगा, ये बैगा जनजाति की क्या है? उपजातियां हैं। बैगा जन, ये जन, बैगा जनजाति की है ना। तो हमारा ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन ए सही होगा, बैगा जाति। जल्दी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियां पाई जाती हैं? मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियां, ध्यान रखिए अनुसूचित जनजातियां पूछा है, अलीराजपुर, झाबुआ, शहडोल अथवा खरगोन। इन जिलों में पक्का है, क्लियर है ये चीज़ की जनजातियां तो पाई जाती हैं, लेकिन कौन सी पाई या सर्वाधिक किसमें पाई जाती हैं? तो हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, झाबुआ। तो झाबुआ में सबसे ज़्यादा अनुसूचित जनजाति एसटी सबसे ज़्यादा कहाँ पाए जाते हैं? हमारे मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले में। क्लियर, ऑप्शन बी सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। मध्य प्रदेश में भरनोटी बोली किस जनजाति के द्वारा बोली जाती है? कौन सी बोली? भरनोटी बोली किस जनजाति द्वारा बोली जाती है? ऑप्शन दे रखा है बैगा जनजाति, भील, भारिया अथवा सहरिया। बैगा, भील, भारिया अथवा सहरिया। तो जो भरनोटी बोली है, भरनोटी बोली ध्यान रखिएगा, भा से भरनोटी और भा से ही भारिया। तो भरनोटी बोली भारिया जनजाति के द्वारा बोली जाती है। ऑप्शन होगा हमारा सही ऑप्शन सी। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये जो क्वेश्चन है ना, ये ध्यान रखिएगा परीक्षा में एक नए क्वेश्चन जनजाति से आता ही है, तो इसको आप लोग ध्यान से करिएगा। और इस क्लास को करने से पहले आप हमारा जो लेक्चर हुआ है उसमें हमने बताया है कि कौन सी जनजाति किस क्षेत्र में पाई जाती है, उनके जो फैक्ट्स बताए उसको पहले करिएगा, तो चीज़ें आसानी से क्लियर होती चलेंगी। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, आदिवासी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग, प्रयोग किसने किया था? आदिवासी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? महात्मा गांधी ने, ठक्कर बापा ने, सरदार वल्लभ भाई पटेल अथवा जवाहरलाल नेहरू ने। तो आदिवासी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग ठक्कर बापा ने किया था। क्लियर, तो ऑप्शन बी हमारा सही होगा, ठक्कर बापा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जनजाति के निवास स्थान को फाल्या कहा जाता है? फाल्या निवास स्थान किसका होता है? पनिका, भील, गोंड अथवा बैगा। तो हमने बताया था कि जो फाल्या जनजाति है वो सॉरी जो फालिया निवास स्थान है वह भीलों के निवास स्थान है। ठीक, भीलों के निवास स्थान को क्या कहते हैं? फालिया भी कहा जाता है। आई आई बात समझ में? तो भील भील जनजाति जो है उनका निवास स्थान क्या है? फालिया कहलाता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ऑप्शन इसका सही होगा ऑप्शन बी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भगोरिया हाट का संबंध किससे है? भगोरिया हाट, ये देखिए MPPSC में क्वेश्चन आया हुआ है, शायद 2008 में आया था। ठीक, तो भगोरिया हाट का संबंध किससे है? अबुझमाड़, डिंडोरी, रायगढ़ अथवा झाबुआ। अबुझमाड़, डिंडोरी, रायगढ़ अथवा झाबुआ। तो जो भगोरिया हाट है ये याद ध्यान रखिएगा कि यह भीलों का क्या है, एक त्यौहार है, भीलों का है। ठीक, यह होली के अवसर पर मनाया जाता है। किस अवसर पर? होली के उपलक्ष्य में ही मनाया जाता है। तो ये झाबुआ, जिसका संबंध किससे है? झाबुआ जिले से। झाबुआ में भील पाए जाते हैं जो कि भगोरिया हाट उनका त्यौहार है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बूढ़ा देव मध्य प्रदेश की किस जनजाति के प्रमुख देवता हैं? ये क्वेश्चन MPPSC में आया हुआ है। बूढ़ा देव और दूल्हा देव दो देवता हैं। ठीक, तो बूढ़ा देव देवता जो हैं वो किनके हैं? बूढ़ा देव ऑप्शन दे रखा कोल, भिलाला, भील अथवा बैगा। तो बूढ़ा देव जो है बैगा जनजाति के कुल देवता हैं। ठीक है, किसके? बैगा जनजाति के। इसके अलावा भारिया जनजाति जो है, भारिया जनजाति, इनके भी कुल देवता कौन है? इस जनजाति के कुल देवता कौन है? बूढ़ा देव ही हैं। क्लियर? तो ऑप्शन में क्या दे रखा अपने को? भील दे रखा, केवल बैगा दे रखा है, तो हमारा ऑप्शन सही होगा बैगा। तो बैगा के अलावा भारिया जनजाति भी ऐसी है जिनके कुल देवता कौन है या प्रमुख देवता बूढ़ा देव ही हैं। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पारधी जनजाति किन जिलों में निवास करती है? पारधी जनजाति, तो हाँ, ये अगर आपने क्लास देखा होगा तो उसमें हमने ये चीज़ बताया है कि भोपाल, रायसेन और सीहोर, भोपाल, रायसेन और सीहोर, इन तीनों जिलों में पारधी जनजाति निवास करती है। क्लियर? पारधी जनजाति इन तीनों जिलों में निवास करती है। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति कबीरपंथी है? कबीरपंथी या फिर इसको क्या कबीरहा भी कहा जाता है। क्या? कबीरहा। ठीक, कबीरहा का मतलब होता है मांस का सेवन ना करने वाले, जो मांस का सेवन नहीं करते उनको कबीरहा भी कहा जाता है। तो कौन सी जनजाति ऐसी है जिनको कबीरपंथी या कबीरहा भी कहा जाता है? ऑप्शन दे रखा बंजारा, पारधी, पनिका अथवा कोल। हमने अपनी क्लास में ये चीज़ बहुत अच्छे से क्लियर की है, आप देखिएगा। ठीक, तो हमारा ऑप्शन सही होगा ऑप्शन सी, पनिका जनजाति। पनिका जनजाति को कबीरपंथी या कबीरहा भी कहा जाता है। क्लियर? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दूध लौटावा प्रथा किस जनजाति में प्रचलित है? ठीक, कौन सी प्रथा? दूध लौटावा। तो ऑप्शन दे रखा है भील, बैगा, कोरकू अथवा गोंड। तो हमने क्लास शुरू में बताया था कि जो गोंड जनजाति है उनमें दूध लौटावा प्रथा प्रचलित है। क्लियर? दूध लौटावा, लमसेना या फिर एक बताया था कौन सा, पठौनी प्रथा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। ध्यान रखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दूध लौटावा प्रथा, इससे क्वेश्चन बनता है और परीक्षा में आ भी चुका है और आगे भी आने की पूरी चांसेस हैं कि दूध लौटावा प्रथा आ सकता है, तो इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
चटकोरा नृत्य किस जनजाति में प्रचलित है? कौन सा नृत्य? चटकोरा नृत्य। ऑप्शन दे रखा है सहरिया, भील, कोरकू अथवा बैगा। तो जो चटकोरा नृत्य है यह कोरकू जनजाति का क्या है? प्रमुख नृत्य है। किस जनजाति का? कोरकू जनजाति का। तो सही ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन सी, चटकोरा नृत्य कोरकू जनजाति में प्रचलित प्रथा है। क्लियर? तो ये थी हमारी आज की क्लास। I hope की चीज़ें आपको अच्छे समझ में आई होंगी। लेकिन आप आज की क्लास करने से पहले आप हमारा इसका जो लेक्चर आया था पहले पिछली क्लास, उसको ज़रूर देखिएगा। वहाँ पे हमने बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो यहाँ पे कवर नहीं हुई हैं, ठीक। वहाँ से क्वेश्चन भी उठते हैं, उसको आप लोग देखिएगा, ज़रूर आपको फ़ायदा मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक बने रहिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोज़ को लाइक कीजिए, bell icon प्रेस कीजिए ताकि अपडेट आपको मिलती रहे। Okay, thank you.